नमस्कार साथियों, CBVikal iTi गुरु में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैंने आपको पहले ही सूचित कर दिया था कि राजकीय और निजी iTi में जो प्रवेश करने की जो अंतिम तिथि है वो 23 सितंबर तक है। 23 सितंबर तक जो है आप एडमिशन करा सकते हैं। लेकिन बहुत लोगों का कमेंट ये आ रहा कि चौथी मेरिट लिस्ट कब तक आएगी, चौथी मेरिट लिस्ट कब तक आएगी। तो आपको बता दें, चौथी जो मेरिट लिस्ट है वो कॉलेज में ही लगेगी, उसी कॉलेज में जिस कॉलेज में आप rank card और फॉर्म जमा करेंगे। जब जमा करेंगे तो उस टाइम पे वहीं पूछ लेंगे सर मेरिट लिस्ट कब तक यहाँ पे लग जाएगी। वैसे जैसे मान लीजिए आप फॉर्म आज जमा करते हैं, ठीक है, तो दो दिन में वहाँ पे लग जाती है। लेकिन बहुत सारे ऐसे कॉलेज है जो फॉर्म जमा नहीं कर रहे हैं। बहुत सारे मेरे पास कमेंट आ रहे हैं कि बहुत सारे ऐसे जो है लोग फॉर्म जमा जमा करने गए थे लेकिन फॉर्म वहाँ पे जमा नहीं कर रहे हैं। उसके पीछे रीज़न क्या है, देखिए यहाँ पे साफ साफ जो साफ साफ लिखा है, मैं आपको बता दूँ यहाँ खबर में कि पहले से रजिस्टर्ड अभ्यर्थियों को जो है प्रवेश की दी जाएगी वरीयता। तो इसमें होता क्या है, जैसे मान लो पहले आओ पहले पाओ के तर्ज पे भी एडमिशन होता है। जैसे मान लो आपने फॉर्म पहले जमा कर दिया, ठीक है, तो अब क्या होगा कि उसमें जैसे कुछ लोग होते हैं अपना फॉर्म जमा करके कुछ परिचय वरिचय अपना एडमिशन करा लेते हैं। जो बची सीट होती है सीट फुल हो जाती है, फिर बाद में जब आप फॉर्म जमा करने जाते हैं तो फिर वही कहते हैं कि सीट जो है भर चुकी है, सीट खाली नहीं है। आप, आपने देखा था कि सीट खाली है लेकिन वहाँ पे जाने के बाद वो कह रहे हैं सीट नहीं खाली है। तो सवाल यही है कि सीट कहीं न कहीं वो फुल हो चुकी है किसी न किसी प्रकार से, कि जो लोग पहले चले जाते हैं एडमिशन पहले करा लेते होंगे, इस ऐसा भी होता है, ठीक है। तो इस बात को थोड़ा ध्यान रखेंगे। यहाँ पे देखिए कहा गया कि प्रदेश में राजकीय और निजी औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों में iTi में प्रवेश के लिए अंतिम तिथि तेईस सितंबर निर्धारित करिए। जो तेईस सितंबर है ये निर्धारित की कर दी गई है। इसके बाद कोई एडमिशन प्रक्रिया नहीं होगी, ना ही डेट आगे बढ़ेगी, क्योंकि एनसीवीटी के द्वारा जो है डेट निर्धारित कर दिया गया तेईस सितंबर तक पूरे ऑल ओवर इंडिया में जितने सारे एनसीवीटी से iTi में एडमिशन होते हैं वो तेईस सितंबर तक ही एडमिशन होगा, इसके बाद खत्म हो जाएगा। यहाँ पे दोस्तों बताया गया कि इस तिथि को इस तिथि तक सभी राजकीय और निजी और iTi में प्रवेशित अभ्यर्थी को डाटा पोर्टल पर अपलोड कर सत्यापित करना होगा। मतलब ये है कि अपना जो है डिटेल वो सब फिल करना है और जो सत्यापित वगैरह कर लेना है। आवेदन की जो अंतिम तिथि है वो 22 सितंबर तक है। मतलब कि जो निजी iTi में एडमिशन लेना चाहते हैं, निजी iTi में एडमिशन लेने के लिए प्रवेश का जो अंतिम तिथि है वो 22 सितंबर तक है। मतलब कि प्राइवेट में आप 22 सितंबर तक जो है नया फॉर्म भर सकते हैं, नया रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जो लोग अभी तक फॉर्म नहीं भरे हैं और प्राइवेट में कराना चाहते हैं तो वो लोग जो है नया फॉर्म भर सकते हैं, 22 सितंबर तक भर सकते हैं। इसके बाद जो है प्रवेश करा सकते हैं 23 सितंबर तक, इसके बाद ये भी डेट खत्म हो जाएगी। तो प्राइवेट में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो 22 सितंबर तक जो है आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, नया फॉर्म भर सकते हैं।
और 23 सितंबर तक जो है आप एडमिशन करा सकते हैं। इसके बाद जो है सब कुछ बंद हो जाएगा, एडमिशन की प्रक्रिया समाप्त हो जाएगी। आगे की प्रक्रिया क्या होगी, आपको क्या करना होगा, जैसे आता है फिर इसके बाद जो है ट्रेनिंग वेरिफिकेशन करना होता है वो आपको बताएंगे। इसके बाद जो है स्कॉलरशिप का फॉर्म आएगा वो आपको बताएंगे। ये सब जो है डाटा आपको जो है तैयार करना होगा, अपने डॉक्यूमेंट वगैरह तैयार करना होगा। आगे आपको अपडेट मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.